My dear students, dear friends and dear brothers and sisters, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मेरे प्रिय विद्यार्थियों, प्यारे भाई और बहनों, प्यारे साथियों, प्यारे मित्रों, मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से doctor S Chandra online classes for education में स्वागत करता हूं। आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो Deen Dayal Upadhyaya Gorakhpur विश्वविद्यालय गोरखपुर से बच्चे बीएड कर रहे हैं और बीएड प्रथम सेमेस्टर में हैं, उनके लिए एक कोर्स कोड कोर्स है जिसका नाम है Knowledge and Curriculum, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम। कोर्स का कोड है EDUBED 102, मीन्स एक आपका अनिवार्य पेपर है EDUBED 102 Knowledge and Curriculum. उस Knowledge and Curriculum से संबंधित क्वेश्चन पेपर 2004 से लेकर के 2023 तक के UNSOLVED QUESTION PAPERS को हम इस वीडियो में देखेंगे। हम देखेंगे कि सत्र 2004 में क्या क्या प्रश्न आते थे इस पेपर में और सत्र दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चार से लगाए 2023 तक क्या क्या प्रश्न पूछे गए हैं इस पेपर से रिलेटेड। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे सत्र 2004 में नॉलेज, Knowledge and Curriculum वाले पेपर में क्या प्रश्न पूछे गए थे, उसके बाद 2005, फिर 6, फिर इस तरह से 2023 तक हम आएंगे कि 2023 तक में क्या क्या चेंज हुआ है, ट्रेंड में बदलाव हुआ है और कौन कौन से प्रश्न किस किस वर्ष किस किस सेमेस्टर में Knowledge and Curriculum के पेपर में पूछे गए हैं। डियर स्टूडेंट्स, देखिए आपके स्क्रीन पे बीएड एग्जामिनेशन 2004 का क्वेश्चन पेपर आ गया। उसमें पेपर का नाम था teaching in emerging Indian society 2004 paper one. Paper one था, पेपर का नाम था teaching in, teaching in emerging Indian society. उसमें देखिए क्या निर्देश होते थे क्वेश्चन पेपर में। 5 प्रश्नों को उत्तर दीजिए, प्रथम प्रश्न अनिवार्य, प्रत्येक खंड से 2 प्रश्न करना है, अर्थात क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी होता था, जिसको, जिसका उत्तर यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 1 में लिखा है कि प्रत्येक प्रश्न, अ, प्रश्न के प्रत्येक अंश का उत्तर 150 शब्दों में दीजिए। पहला प्रश्न है समय एवं स्थान के संदर्भ में शिक्षा के उद्देश्य, दूसरा है बौद्ध धर्म का शिक्षा पर प्रभाव, तीसरा है आर्थिक विकास के उपकरण के रूप में शिक्षा और चौथा है संवेगात्मक एवं राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता। क्वेश्चन नंबर 2 है दर्शन किस प्रकार शैक्षिक उद्देश्य, उद्देश्यों, पाठ्यक्रम एवं गुरु शिष्य संबंध के निर्धारण में सहायता करता है, भारतीय शिक्षा के संदर्भ में इसकी विवेचना कीजिए। अगला प्रश्न है भारतीय शिक्षा के विभिन्न पक्षों पर प्रकृतिवाद के प्रभाव की विवेचना कीजिए, उपयुक्त उदाहरण द्वारा इसे स्पष्ट भी करें। क्वेश्चन नंबर 4 है, देखिए भारत में निरक्षरता के उन्मूलन में एनएईपी and EFA की भूमिका की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर पाँच है, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति एवं महिलाओं के शैक्षिक अवसरों को बराबर करने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं, उपयुक्त उदाहरणों का उल्लेख करें। फिर सेक्शन बी है सिक्स ए, प्लेटो के शिक्षा संबंधी विचारों की वर्तमान भारतीय शिक्षा में प्रासंगिकता। बी है वैदिक पद्धति का भारतीय शिक्षा पर प्रभाव। क्वेश्चन नंबर सेवन ए जो है वो है कि एम के गांधी मीन्स महात्मा गांधी के शिक्षा संबंधी विचार। बी है भारतीय शिक्षा में बेसिक शिक्षा की प्रासंगिकता। क्वेश्चन नंबर एट ए है कि शिक्षा की सामाजिक परिवर्तन के अभिकर्ता के रूप में विवेचना करें। एट बी है शिक्षा के वैयक्तिक एवं सामाजिक उद्देश्यों का उल्लेख करें। क्वेश्चन नंबर नाइन ए, जनसंख्या शिक्षा को बीएड पाठ्यक्रम के अंतर्गत क्यों पढ़ाया जाए। Question number nine B, Rabindranath Tagore अथवा मदन मोहन मालवीय के शैक्षिक दर्शन की विवेचना कीजिए। आगे आ गया 2005 का क्वेश्चन पेपर। 2005 में देखिए पेपर का नाम है paper one teacher in teacher in emerging Indian society. Question number one है 150 शब्द में उत्तर लिखना है। पहला पार्ट है निषेधात्मक शिक्षा पर टिप्पणी लिखिए, वैदिक शिक्षा के लक्ष्य उद्देश्य पर लिखिए, शैक्षिक अवसरों की समानता और घ है प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत क्या है इसके बारे में लिखिए। कुछ सेक्शन ए खंड अ, इसमें चार प्रश्न है, इन्हीं दो प्रश्नों को करना है। क्वेश्चन नंबर टू है दर्शन शिक्षा के प्रयोग के लिए पथ प्रदर्शक है बटलर, उपयुक्त उदाहरणों द्वारा इस कथन की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, उद्देश्यों, पाठ्यक्रम, शिक्षण विधियों, शिक्षक तथा अनुशासन के विशिष्ट संदर्भ में आदर्शवाद की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रयोजनवाद से आपका क्या अभिप्राय है, शिक्षा के सिद्धांत एवं व्यवहार को इसने किस प्रकार प्रभावित किया। क्वेश्चन नंबर फाइव है टैगोर आधुनिक भारत के शैक्षिक पुनरुत्थान के सबसे महान पैगंबर थे, उपयुक्त उदाहरणों द्वारा इस कथन का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। सेक्शन बी, भारत में राष्ट्रीय एकता के मार्ग में कौन-कौन सी बाधाएं हैं, शिक्षा इन्हें दूर करने में किस हद तक सहायता कर सकती है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी है पंडित मदन मोहन मालवीय के शैक्षिक विचारों की संक्षिप्त विवेचना कीजिए। फिर उसका क्वेश्चन नंबर सेवन ए, शिक्षा में यथार्थवाद से क्या अभिप्राय है, इसके द्वारा प्रतिपादित शिक्षा के उद्देश्यों, शिक्षण विधि तथा पाठ्यक्रम की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन का बी है शिक्षा के सामाजिकरण, शिक्षा सामाजिकरण के एक अभिकर्ता के रूप में प्रकरण पर लघु निबंध लिखिए। शिक्षा सामाजिकरण के एक अभिकर्ता के रूप में प्रकरण पर एक लघु निबंध लिखिए। क्वेश्चन नंबर एट ए है भावात्मक एकीकरण में धर्म किस प्रकार से सहायता करता है, स्पष्ट करें। आठ बी है आर्थिक विकास के साधन के रूप में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए। नौ ए है सामाजिक परिवर्तन का क्या अभिप्राय है, इस प्रक्रिया में शिक्षा की क्या भूमिका होनी चाहिए। नाइन बी है बालक के सामाजिकरण की प्रक्रिया में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए। तो ये था 2005 का क्वेश्चन पेपर। अब 2006 का देखिए, 2006 में भी पेपर का नाम वही है, teacher in emerging, emerging Indian society 2006 में। पहला प्रश्न है 150 शब्दों में उत्तर लिखना। अ है बालक के समाजीकरण में शिक्षा का महत्व, importance of education in socialisation of child. ब है विद्यालय समाज का लघु रूप, school is a miniature society. C है जनसंख्या शिक्षा का महत्व, importance of population education. And D है निरक्षरता उन्मूलन में DIET की भूमिका, role of diet in the eradication of illiteracy. Section A at least 2 questions करना है। क्वेश्चन नंबर 2 जो है दर्शन एवं शिक्षा किस प्रकार से सहसंबंधित है, छात्राध्यापकों को शिक्षा दर्शन क्यों पढ़ाया जाता है, how philosophy and education are correlated, why educational philosophy is taught to the people teachers. Question number 3, प्रकृतिवाद के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य, पाठ्यक्रम एवं शिक्षण विधि क्या होनी चाहिए, प्रकृतिवाद ने भारत में शैक्षिक विचार एवं प्रक्रिया को कैसे प्रभावित किया, what should be the aims of education, curriculum and methods, uh, method of teaching according to naturalism, how naturalism has influenced educational thought and practice in India. Question number 4 है महात्मा गांधी के शैक्षिक विचारों की विवेचना कीजिए, भारत में बेसिक्स योजना क्यों सफल नहीं हो सकी, discuss educational thoughts of Mahatma Gandhi, why the scheme of basic education could not achieve success in India. Question number 5 है शिक्षा के वैयक्तिक एवं सामाजिक उद्देश्य का उल्लेख करें, उन्हें कैसे प्राप्त किया जा सकता है या उन्हें कैसे प्राप्त कर सकते हैं, mention individual and social aims of education, how can they be achieved. Section B at least 2 questions करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स ए वैदिक तत्व, क्वेश्चन नंबर सिक्स ए वैदिक अथवा बौद्ध शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना करें, discuss main features of Vedic and Buddhist education. Six B Shanti Niketan Rabindranath Tagore के शैक्षिक विचारों का प्रतीक है, टिप्पणी करें। Shanti Niketan epitomises educational thoughts of Rabindranath Tagore, comment. Question number seven A राष्ट्रीय संवेगात्मक एकता के महत्व की विवेचना कीजिए, discuss importance of national and emotional integration. Seven B है भारत में शिक्षा के, भारत में शिक्षा किस प्रकार राष्ट्रीय एकात्मक, अ, संवेगात्मक एकता को बढ़ा सक-, बढ़ावा दे सकती है, how education can promote national and emotional integration in India. Question number eight A है किस प्रकार शिक्षा के उद्देश्य समय एवं स्थान के अनुसार परिवर्तित होते हैं, स्पष्ट करें। How objective of education vary according to time and place, illustrate. Question number B है सामाजिक परिवर्तन के उपकरण के रूप में शिक्षा के महत्व की विवेचना कीजिए, discuss importance of education as a tool of social change. Question number nine A शैक्षिक अवसरों की समानता क्या है, भारत में पिछड़ी जात एवं स्त्री शिक्षा के संदर्भ में इसकी विवेचना करें। What is the equality of educational opportunity, discuss it in the context of education of socially backward caste and women in India. B है नाइन बी पर्यावरणीय समस्याएं क्या हैं, शिक्षा इन्हें कम करने में किस प्रकार सहायता कर सकती है, what are the environmental issues, how education can help in reducing Then ये था 2006 का क्वेश्चन पेपर। क्वेश्चन 2007 की बात करें तो 2007 में देखिए पेपर का नाम है teacher in emerging Indian society 2007। Question number 1, 150 शब्दों में आंसर देना है। ए है रूसो की निषेधात्मक शिक्षा, रूस-, रूसोज नेगेटिव एजुकेशन। बी है शैक्षिक अवसरों की समानता, equality of educational opportunity. C है समाजीकरण की प्रक्रिया में विद्यालय की भूमिका, role of school in the process of socialisation. D है वर्तमान संदर्भ में नैतिक शिक्षा की आवश्यकता, need of moral education in present context. Section A at least 2 question, दो प्रश्न करना है। क्वेश्चन नंबर 2 है प्रयोजनवाद से आपका क्या अभिप्राय है, शिक्षा के सिद्धांत एवं व्यवहार को इसने किस प्रकार प्रभावित किया है। What do you mean by pragmatism, how had it influenced the theory and practice of education. Question number 3, शिक्षा के क्षेत्र में दर्शन की आवश्यकता की विवेचना कीजिए। Discuss the need of philosophy in the field of education. Question number 4, शिक्षा में प्रकृतिवाद से आपका क्या अभिप्राय है, शांति निकेतन में दी जाने वाली शिक्षा प्रकृतिवाद से किस प्रकार प्रभावित है। What do you understand by naturalism in education, how is the education imparted at Shanti Niketan influenced by the naturalism. Question number 5 है, उत्तम सामाजिक व्यवस्था के सृजन तथा संचालन में आदर्शवाद के महत्व तथा योगदान की विवेचना कीजिए। Discuss the importance and contribution of idealism in creating and maintaining a good social order. Section B में एटलीस्ट 2 क्वेश्चन, दो प्रश्नों का उत्तर देना है। सिक्स ए है आत्मानुभूत शिक्षा का सर्वोच्च उद्देश्य समझा जाना चाहिए, क्यों? Self realisation should be regarded as highest aim of education, why? B है वैदिक शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए। Discuss the main characteristics of Vedic education. Seven A basic शिक्षा के सिद्धांतों का, का विवेचना कीजिए। Discuss the principles of basic education. Six B है शिक्षा के क्षेत्र में पंडित मदन मोहन मालवीय के योगदान की व्याख्या कीजिए। Explain the contribution of Pandit Madan Mohan Malaviya in the field of education. Eight A है यथार्थवाद द्वारा प्रतिपादित शिक्षा के उद्देश्य, पाठ्यक्रम एवं शिक्षण विधि की विवेचना कीजिए। एट बी है शिक्षा के वैयक्तिक तथा सामाजिक उद्देश्य का वर्णन कीजिए। Describe the individual and social aims of education. Nine A है सत्यम शिवम सुंदरम के संप्रदाय की विवेचना कीजिए। Discuss the concept of truth, goodness and beauty. Satyam Shivam Sundaram, that is truth, goodness and beauty को डिस्कस करना है, उसकी विवेचना करनी है। क्वेश्चन नंबर बी जो है इसका निरक्षरता उन्मूलन में राष्ट्रीय प्रौढ़ कार्यक्रम की भूमिका की व्याख्या कीजिए। Explain the role of national adult education programme in eradication of illiteracy. अब 2008 का क्वेश्चन पेपर आ गया। 2008 में भी देखिए नाम वही है, teacher in emerging Indian society. 150 शब्दों में पहले प्रश्न का उत्तर देना है, अनिवार्य है। ए है आदर्शवाद में विचारों का महत्व, importance of ideas in idealism. B है अध्यापक सामाजिक परिवर्तन के साधन के रूप में, teacher as an agent of social change. C है भावात्मक एकता की प्रक्रिया में शिक्षा की भूमिका, role of education in the process of emotional integration. And D है वैदिक शिक्षा के उद्देश्य या aims of Vedic education. Question number 2 है आदर्शवाद के अर्थ को स्पष्ट कीजिए। भारतीय शिक्षा के सिद्धांत एवं व्यवहार में आदर्शवाद का क्या प्रभाव है। Explain the meaning of idealism.
What is the impact of idealism in the theory and practice of Indian education. Question number three, शिक्षा दर्शन का गत्यात्मक पहलू है। इस कथन के आधार पर शिक्षा और दर्शन के संबंध को स्पष्ट कीजिए। Education is the dynamic side of philosophy. Explain the relationship between philosophy and education on the basis of this statement. Question number four, शिक्षा के सामाजिक आधार से आपका क्या अभिप्राय है? सामाजिकरण की प्रक्रिया में शिक्षा की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। What do you mean by sociological basis of education? Explain the role of education in the process of socialization. Question number five है, पर्यावरण शिक्षा के अर्थ का वर्णन कीजिए। आधुनिक संदर्भ में इस शिक्षा की क्या आवश्यकता है? Describe the meaning of environmental education. What is the need of this education in modern context. Section B at least two questions करना है। सिक्स ए है, प्रकृतिवाद के प्रमुख सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। Discuss the basic principles of naturalism. B है, बौद्धकालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए। Explain the main characteristics of Buddhist education. Seven A, basic शिक्षा का प्रमुख प्रत्यय क्या है? What is the concept of basic education. B है, भारतीय शिक्षा के क्षेत्र में रविन्द्रनाथ टैगोर की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। Explain the role of Rabindranath Tagore in the field of Indian education. Eight A, भारतीय संविधान में शिक्षा के लिए प्रमुख प्रावधान क्या है? What are the main provisions for education in Indian constitution. Eight B है, भारत में के सामाजिक संदर्भ में शैक्षिक अवसरों की समानता की विवेचना कीजिए। Discuss the need of equality of education, educational opportunities in the in the social context of India. Nine A, आर्थिक विकास की प्रक्रिया में शिक्षा की क्या आवश्यकता है? What is the need of education in the process of economical development. B है, धार्मिक और सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा के लिए शिक्षा क्यों आवश्यक है? Why education is essential for the prevention of religious and cultural heritage. आगे बढ़िए, अब आपकी स्क्रीन पे 2009 बीएड परीक्षा प्रश्न पत्र वन उदीयमान भारतीय समाज में शिक्षक, यहाँ पे देखिए वही पैटर्न है। पहले प्रश्न अनिवार्य है, 150 शब्दों में उत्तर देना है। क है शैक्षिक व्यवहार एवं समस्याओं के समझने में दर्शन शास्त्र के अध्ययन का महत्व। ख है निषेधात्मक शिक्षा निगेटिव एजुकेशन। ग है समाजीकरण में शिक्षा एक अभिकर्ता के रूप में, और घ है शैक्षिक अवसरों की समानता। खंड अ या सेक्शन ए है क्वेश्चन नंबर टू, दर्शन शिक्षा के प्रयोगों के लिए पथ प्रदर्शक है। शिक्षा अनुसंधान के क्षेत्र के रूप में दार्शनिक निर्णय के लिए निश्चित आंकड़ा प्रदान करती है। बटलर, इस कथन की समीक्षा कीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रकृतिवाद शिक्षा विधियों के क्षेत्र में नहीं वरन शैक्षिक उद्देश्य के क्षेत्र में असफल रहा है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? यदि हाँ तो अपने उत्तर के पक्ष में तर्क दीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, प्रयोजनवाद, आदर्शवाद और प्रकृतिवाद का मध्यवर्ती दर्शन है। इस कथन की विवेचना उपयुक्त उपयुक्त उदाहरणों के द्वारा कीजिए। क्वेश्चन नंबर जो <clears throat> अगला जो है बौद्ध दर्शन क्वेश्चन नंबर फाइव, बौद्ध दर्शन वेदांत दर्शन का एक परिष्कृत रूप है, उपयुक्त उदाहरणों द्वारा इस कथन की विवेचना कीजिए। Question number six A section B, शिक्षा के क्षेत्र में महात्मा गांधी के योगदानों की विवेचना कीजिए। बी है सामाजिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, शिक्षा सामाजिक परिवर्तन को कहाँ तक प्रारंभ और कहाँ तक अनुगमन करती है। क्वेश्चन नंबर सेवन ए, शिक्षा में यथार्थवाद से आपका क्या अभिप्राय है, यथार्थवाद के अनुसार शिक्षा के लक्ष्य, शिक्षण विधियों और पाठ्यक्रमों की विवेचना कीजिए। Question number seven B, Tagore आधुनिक भारत के शैक्षिक पुनरुत्थान के सबसे महान पैगंबर थे, इस कथन की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर एट ए, राष्ट्रीय एवं सामूहिक एकल के उन्नयन के लिए शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए। बी है शिक्षा के वैयक्तिक एवं सामाजिक उद्देश्यों की संक्षेप में विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन ए, आदर्शवाद में शिक्षा विधियों की अपेक्षा शिक्षा के उद्देश्यों के संबंध में अधिक योगदान दिया है। आदर्शवाद ने शिक्षा विधियों की अपेक्षा शिक्षा के उद्देश्यों के संबंध में अधिक योगदान दिया है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? अपने उत्तर के पक्ष में उपयुक्त तर्क प्रस्तुत कीजिए। और नाइन का बी है भारतीय शिक्षा में पंडित मदन मोहन मालवीय के योगदान की विवेचना कीजिए। मीन्स पंडित मदन मोहन मालवीय का क्या योगदान था, इसकी विवेचना करनी है। अब आपकी स्क्रीन पर देखिए आ गया 2011 का क्वेश्चन पेपर। 2011 में भी देखिए उदीयमान भारतीय समाज में शिक्षक, वही पेपर का नाम है, पैटर्न वही 150 शब्दों में पहले प्रश्न का उत्तर देना है। क है मूल्यपरक शिक्षा की आवश्यकता की विवेचना कीजिए। ख है राष्ट्रीय विकास में शिक्षा किस प्रकार से सहायक हो सकती है। ग है बालकों में मूल्यों के विकास में धर्म की भूमिका की विवेचना कीजिए। और घ है ज्ञान मीमांसा से क्या तात्पर्य है। Section A that is question number two, शिक्षा में आदर्शवाद से आप क्या समझते हैं, उत्तम समाज के निर्माण तथा संचालन में उसका क्या महत्व योगदान है। क्वेश्चन नंबर थ्री है रूसो के शिक्षा विषयक विचारों की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है शिक्षा के लिए टैगोर का योगदान, शिक्षा के वैयक्तिक एवं सामाजिक आदर्श आदर्शों के बीच व्यवहारिक समन्वय प्रस्तुत करता है, विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर पांच है वर्तमान शिक्षा के संबंध में बौद्ध दर्शन के शैक्षिक निहितार्थों की विवेचना कीजिए। सेक्शन भी आ गया आपके स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स ए, लोकतंत्र में नागरिकता के की शिक्षा क्यों आवश्यक है। ब है परिवार को सक्रिय एवं अनौपचारिक शिक्षा का साधन क्यों कहा जाता है। सेवन है शिक्षा में दर्शन की आवश्यकता क्या है, स्पष्ट कीजिए। बी है आधुनिक भारत भारतीय समाज पर शिक्षा के प्रभावों का वर्णन कीजिए। एट ए समाज की शैक्षिक भूमिका का उल्लेख कीजिए। एट बी है शिक्षा के व्यवसायिक उद्देश्य क्या है। नाइन ए भारतीय शिक्षा में पंडित मदन मोहन मालवीय के योगदान की विवेचना कीजिए। नाइन बी है प्रयोजनवाद की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। आगे बढ़िए, 2012 का क्वेश्चन पेपर आपकी स्क्रीन पर अब आ गया है। 2012 में भी पेपर का नाम वही उदीयमान भारतीय समाज में शिक्षक पैटर्न वही है। पहले प्रश्न को उत्तर 150 शब्दों में लिखिए। डीपीईपी जिला प्राथमिक शिक्षा प्रोग्राम ख है, निषेधात्मक शिक्षा नेगेटिव एजुकेशन ग है, शैक्षिक अवसरों की समानता घ है, वर्तमान संदर्भ में नैतिक शिक्षा की आवश्यकता और अंग है वैदिक शिक्षा के उद्देश्य। आगे बढ़िए, question number two section A. Question number two है, शिक्षा दर्शन का गत्यात्मक पक्ष है, इस कथन की विवेचना कीजिए। ख है, शिक्षा में प्रकृतिवाद से आपका क्या तात्पर्य है, रविन्द्रनाथ टैगोर के शिक्षा दर्शन पर इसके प्रभाव का उल्लेख कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर, शिक्षा के सामाजिक आधार से आपका क्या तात्पर्य है, सामाजिकरण की प्रक्रिया में शिक्षा की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, प्रयोजनवाद से आपका क्या तात्पर्य है, आधुनिक शिक्षा प्रणाली पर इसके प्रभाव की विवेचना कीजिए। Section B, question number six A, Satyam Shivam Sundaram के संप्रत्यय को स्पष्ट कीजिए। सिक्स बी है, निरक्षरता उन्मूलन में राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम की भूमिका का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन ए, यथार्थवाद से आपका क्या तात्पर्य है, शिक्षा पर यथार्थवाद के प्रभाव को स्पष्ट कीजिए। सेवन बी है, शिक्षा के वैयक्तिक तथा सामाजिक उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। Question number eight A, basic शिक्षा के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। एट बी है, बौद्धकालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। नाइन ए, आर्थिक विकास में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए। नाइन बी है, भारत में राष्ट्रीय एकता के मार्ग में कौन कौन सी बाधाएं हैं, शिक्षा इन्हें दूर करने में किस सीमा तक सहायता कर सकती है। चलिए अब 2013 के क्वेश्चन पेपर को देखते हैं। 2013 में भी पेपर का नाम वही प्रश्न पत्र वन उदीयमान भारतीय समाज में शिक्षक। पहला प्रश्न है, आ, दो सब शब्दों में यहाँ पे आपको आंसर लिखना है। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, 200 शब्दों में टिप्पणी लिखना है। क है धार्मिक शिक्षा, ख है प्लेटो के अनुसार शिक्षा के लक्ष्य एवं उद्देश्य, ग है शिक्षा के वैयक्तिक एवं सामाजिक उद्देश्य, घ है बुनियादी शिक्षा के सिद्धांत और अंग है प्रयोजनवाद के बुनियादी दार्शनिक विचार। सेक्शन ए, इसमें से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर आपको 1000 शब्दों में देना है। क्वेश्चन नंबर टू है, शिक्षा दर्शन पर पाठ्यक्रम के संबंध में जितनी निर्भर है उतनी अन्य किसी शैक्षिक समस्या के संबंध में नहीं। रस उपयुक्त साक्ष्यों के आलोक में इस कथन की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, भा-, वर्तमान भारत ह्रास होते हुए मूल्यों का देश है। वर्तमान भारत ह्रास होते हुए मूल्यों का देश है। इस देश की प्राचीन परंपराओं के पुनरुत्थान के लिए कौन सा दर्शन सर्वोपयोगी सिद्ध होगा, विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, यथार्थवाद संसार को सामान्यतः उसी रूप में स्वीकार करता है जिस रूप में वह हमें दिखाई देता है। बटलर उपयुक्त कथन के आलोक में यथार्थवादी के मूल सिद्धांत की विवेचना करते हुए यथार्थवादी शैक्षिक सिद्धांत एवं व्यवहारों पर उनके प्रभाव की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर <clears throat> फाइव है, सामाजिक परिवर्तन किसे कहते हैं? सामाजिक परिवर्तन के निर्णायक कारकों पर प्रकाश डालते हुए इसके मार्ग में बाधा डालने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। सेक्शन बी, यहाँ पर भी 500 शब्दों में उत्तर देना है प्रत्येक प्रश्न का, दो प्रश्नों का उत्तर देना है, प्रत्येक प्रश्न में दो दो भाग है तो प्रत्येक भाग का आंसर जो है आपको 500 शब्दों में लिखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स ए है, वैदिक शिक्षा की मुख्य विशेषताओं का निरूपण कीजिए। बी है, व्यक्ति और समाज के बीच संबंधों की व्याख्या कीजिए। सेवन ए, रविन्द्रनाथ टैगोर के शिक्षा दर्शन की मूल्यांकन, शिक्षा दर्शन का मूल्यांकन कीजिए तथा पाठ्यक्रम और शिक्षक के स्थान के संबंध में उनके विचारों को स्पष्ट कीजिए। बी है, आर्थिक विकास के उपकरण के रूप में शिक्षा की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर एट ए, भारतीय संविधान में उल्लिखित शैक्षिक प्रावधानों की विवेचना कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एट बी है, शिक्षा के अर्थ, उद्देश्य तथा शिक्षण विधि संबंधी विचारों पर प्रकाश डालते हुए गांधी जी के शिक्षा दर्शन का मूल्यांकन कीजिए। नाइन ए भारत में भावात्मक एकता की संभावना की विवेचना कीजिए। नाइन बी है सांस्कृतिक विरासत से आपका क्या अभिप्राय है, राष्ट्रीय एकता के उन्नयन में इसकी क्या भूमिका है। अब दो हज़ार चौदह, टू थाउजेंड फोर्टीन के क्वेश्चन पेपर को देख लेते हैं। यहाँ पर पेपर का नाम वही है, प्रश्न पत्र एक, उदीयमान भारतीय समाज में शिक्षक। 200 शब्दों में टिप्पणी लिखना है। क है शिक्षा की अवधारणा, that is concept of education. ख है रूसो की नकारात्मक शिक्षा, ग है समाजीकरण के उपकरण के रूप में शिक्षा, घ है राष्ट्रीय एकता की अवधारणा, अंग है वैदिक शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं। खंड ए, यहाँ पे प्रत्येक प्रश्नों का उत्तर 1000 शब्दों में लिखना है, किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू है प्लेटो के संदर्भ में आदर्शवादी शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए। तीन सामाजिक परिवर्तन क्या है, सामाजिक परिवर्तन के अभिकर्ता के रूप में शिक्षा की भूमिका की व्याख्या कीजिए। चार है जॉन डेवी के संदर्भ में शिक्षा के प्रयोजनवादी दर्शन की व्याख्या कीजिए। भारतीय शिक्षा तंत्र पर इसके प्रभाव की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर पांच है भावात्मक एकता क्या है, भावात्मक एकता को संवर्धित करने वाले विभिन्न कारकों की व्याख्या कीजिए। अब बात करते हैं सेक्शन बी, सेकंड सेक्शन के, जहां पे प्रत्येक प्रश्न में दो भाग है, प्रत्येक प्रश्नों का उत्तर या प्रत्येक भाग का उत्तर 500 शब्दों में विद्यार्थी को लिखना है। सिक्स ए है बौद्ध शिक्षा की उपादानों की व्याख्या कीजिए। बी है रूसो की प्राकृतिक शिक्षा विशेषताओं पर टिप्पणी लिखिए। सेवन ए दर्शन एवं शिक्षा की अन्योन्याश्रितता की व्याख्या कीजिए। बी है बुनियादी शिक्षा पर महात्मा गांधी के, मोहनदास करमचंद गांधी के विचारों की व्याख्या कीजिए। एट ए है रविन्द्रनाथ टैगोर के विचारों में रेखांकित शिक्षा का अर्थ, उसके उद्देश्य एवं शिक्षण विधियों की व्याख्या कीजिए। बी है शिक्षा के वैयक्तिक एवं सामाजिक उद्देश्यों की विवेचना कीजिए। नाइन ए भारत में व्याप्त निरक्षरता के उन्मूलन में एन ई, एन ए ई पी तथा ई एफ ए की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। और नाइन बी है भारतीय संविधान में प्रदत्त शैक्षिक उपबंधों की सूची को सूचीबद्ध, सूचीबद्ध कीजिए। अब आते हैं हम लोग दो हज़ार पंद्रह क्वेश्चन, 2015 का जो क्वेश्चन पेपर है उसको देखते हैं। 2015 में भी teacher in emerging Indian society, उदीयमान भारतीय समाज में शिक्षक, पैटर्न वही है। क्वेश्चन नंबर वन, प्रत्येक पार्ट का जो आंसर 200 शब्दों में लिखना है। ए है मूल्यपरक शिक्षा की अवधारणा की विवेचना कीजिए, discuss the needs of value oriented education. B है शैक्षिक अवसरों की समानता, equality of educational opportunity. C है आदर्शवाद में विचारों का महत्व, importance of ideas in idealism. D है बुनियादी शिक्षा के सिद्धांत, principles of basic education. And E है डीपीईपी, that is जिला प्राथमिक शिक्षा programme, district primary education programme या डीपीईपी पर टिप्पणी लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू, प्रत्येक प्रश्न में, अ, चार प्रश्न दिए हैं इस सेक्शन में, इसमें से दो प्रश्नों का उत्तर एक हजार शब्दों में लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू है शिक्षा के क्षेत्र में दर्शन की आवश्यकता की विवेचना कीजिए, discuss the needs of philosophy in the field of education. Question number three है यथार्थवाद संसार को सामान्यतः उसी रूप में स्वीकार करता है जिस रूप में वह हमें दिखाई देता है। बटलर के इस कथन के आलोक में यथार्थवाद के मूल सिद्धांतों की विवेचना करते हुए यथार्थवादी शैक्षिक सिद्धांत एवं व्यवहारों पर उनके प्रभाव की विवेचना कीजिए।
Realism is the reinforcement of our common acceptance of the world as it appears to us, Butler. In the light of the statement, discuss the basic principles of realist, realism and throw light upon their impact on theory and practices of realistic education. Now, question number 4, John Dewey के संदर्भ में शिक्षा के प्रयोजनातीत दर्शन की व्याख्या कीजिए। भारतीय शिक्षा तंत्र पर इसके प्रभाव की विवेचना कीजिए। Explain the pragmatic philosophy of education with reference to John Dewey. Discuss its importance on Indian system of education. Question number 5 है, शिक्षा के क्षेत्र में महात्मा गांधी के योगदान की विवेचना कीजिए। Contribute, contribution of Mohandas Karamchand Gandhi in the field of education. Section B, कोई दो प्रश्न करें, प्रत्येक प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न में दो भाग होंगे, प्रत्येक भाग का उत्तर 500 शब्दों में लिखना है। सिक्स ए है, शिक्षा के क्षेत्र में पंडित मदन मोहन मालवीय के योगदान की व्याख्या कीजिए। Contribution of Madan Mohan Malviya in the field of education. Six B है, बौद्धकालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए। Explain the main characteristics of Buddhist education. Question number seven A, प्रयोजनवाद की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। Describe the salient features of pragmatism. Seven B है, समाजीकरण की प्रक्रिया में शिक्षा की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। Explain the role of education in the process of socialization. Eight A है, शिक्षा के व्यावसायिक उद्देश्य क्या है। वोकेशनल एम्स ऑफ एजुकेशन। लोकतंत्र में नागरिकता के, नागरिकता की शिक्षा क्यों आवश्यक है। Why is education for citizenship necessary in democracy. और क्वेश्चन नंबर नाइन ए, सत्यम शिवम सुंदरम के संप्रत्यय की विवेचना कीजिए। Discuss the concept of truth, goodness and beauty. Nine B, वैदिक शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए। Discuss the main characteristics of Vedic education. आगे बढ़िए, अब हम बात करते हैं 2018 बीएड एग्जामिनेशन की teacher in emerging Indian society paper 1। यहाँ पे 5 प्रश्न दे, के उत्तर देने हैं आपको। प्रश्न संख्या 1 अनिवार्य है। खंड अ तथा ब से प्रत्येक से दो दो प्रश्नों को उत्तर दीजिए। सभी प्रश्नों के अंक समान है। Question number 1, answer each part of the question in about 200 words. प्रत्येक प्रश्न के प्रत्येक खंड का उत्तर लगभग 200 शब्दों में लिखिए। ए है कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन, शिक्षा की संकल्पना। बी है निगेटिव एजुकेशन ऑफ रूसो, रूसो की नकारात्मक शिक्षा। सी है education as a tool of socialization, समाजीकरण के उपकरण के रूप में शिक्षा। डी है कंसेप्ट ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन, राष्ट्रीय एकता की अवधारणा। ई है main features of Vedic education या वैदिक शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं। सेक्शन ए खंड A, answer any two questions from this sections, each answer should be given in the about 1000 words. इस खंड में से कोई दो प्रश्नों को उत्तर दीजिए, प्रत्येक उत्तर लगभग 1000 शब्दों में लिखिए। क्वेश्चन नंबर 2 है explain the ideas of idealistic education of Plato. Plato के आदर्शवादी शिक्षा के विचारों की व्याख्या कीजिए। Question number 3, define the social change, explain the role of education in social change. सामाजिक परिवर्तन को परिभाषित कीजिए, सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा की भूमिका को की व्याख्या कीजिए। Question number 4, what is emotional integration, discuss the factors that promote emotional integration. भावात्मक एकता क्या है, भावात्मक एकता को संवर्धित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। Question number 5, explain the ideas of pragmatic education, प्रयोजनवादी शिक्षा के विचारों की व्याख्या कीजिए। Section B, answer any two questions from this section, each answer should be give, uh, given in the about 500 words. इस खंड में कोई दो इस खंड से कोई दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए, प्रत्येक उत्तर लगभग 500 शब्दों में लिखिए। Six A explain the Gandhi ideas on basic education, बुनियादी शिक्षा पर गांधी जी के विचारों की व्याख्या कीजिए। बी है explain the interdependence of education and philosophy, शिक्षा एवं दर्शन की अन्योन्याश्रितता की व्याख्या कीजिए। सेवन है explain the characteristics of Rousseau's naturalistic education, Rousseau की प्रकृतिवादी शिक्षा की विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। बी है explain the contributions of Buddhist education in India, Bharat में बौद्ध शिक्षा के उपादानों की व्याख्या कीजिए। Question number eight explain social aims of education, शिक्षा के सामाजिक उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। Eight B write a note on the contribution of Madan Mohan Malviya in the field of education, शिक्षा के क्षेत्र में मदन मोहन मालवीय जी के योगदान पर टिप्पणी लिखिए। Nine A enlist educational provisions as provided in the constitution of India, भारतीय संविधान में निहित शैक्षिक उपबंधों को सूचीबद्ध कीजिए। भारतीय संविधान में विहित शैक्षिक उपबंधों की सूची को सूचीबद्ध उपबंधों को सूचीबद्ध कीजिए। क्वेश्चन नंबर बी है explain the role of education in socialisation of childrens in schools, विद्यालयों में बच्चों के सामाजिकरण में शिक्षा की भूमिका की व्याख्या कीजिए। Explain the role of education in socialisation of childrens in school. चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम देखेंगे 2016, 2016 का जो पेपर आया था। अब देखिए यहाँ 2016 या 2016 से न्यू कोर्स में paper one knowledge and curriculum, अब यहाँ पे पेपर का नाम चेंज हो गया है, पेपर का नाम हो गया Knowledge and Curriculum. पैटर्न वही है, attempt five questions in all, question number one is compulsory, answer two questions from section A and B each, all questions का इक्वल मार्क्स। कुल पांच प्रश्नों को उत्तर दीजिए, प्रश्न संख्या एक अनिवार्य है। खंड अ तथा ब से प्रत्येक से दो दो प्रश्नों को उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक समान है। क्वेश्चन नंबर वन है answer each part of the questions in about 200 words, इस प्रश्न के प्रत्येक भाग का उत्तर लगभग 200 शब्दों में लिखिए। ए है need of philosophy of education, शिक्षा दर्शन की आवश्यकता, कंसेप्ट ऑफ सोशल चेंज, सामाजिक परिवर्तन की अवधारणा। C is what do you understand by curriculum, पाठ्यचर्या से आप क्या समझते हैं। डी है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ नेचुरलिस्टिक एजुकेशन या प्रकृतिवादी शिक्षा की विशेषताएं। Section A answer any two questions from this section, from this section is not more than in not more than 1000 words each. इस खंड से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक उत्तर 1000 शब्दों से अधिक का नहीं होना चाहिए। Question number two explain the aims, curriculum, teaching methods, teacher taught relationship and significance of pragmatic school of education. शिक्षा के प्रयोजन, प्रयोजनवादी संप्रदाय के उद्देश्यों, पाठ्यचर्या, शिक्षण विधियों, अध्यापक छात्र संबंध तथा महत्व की व्याख्या कीजिए। Question number three describe the individual and social aims of education, शिक्षा के वैयक्तिक एवं सामाजिक उद्देश्यों का विवरण लिखिए। Question number four write an essay on the topic education and modernisation, शिक्षा और आधुनिकीकरण शीर्षक पर एक निबंध लिखिए। Question number five discuss the aims, curriculum, teacher taught relations, discipline, educational contributions of Buddhist philosophy of education. बौद्ध शिक्षा दर्शन के उद्देश्यों, पाठ्यचर्या, शिक्षक शिक्षार्थी संबंध, अनुशासन तथा शैक्षिक उपादानों की विवेचना कीजिए। सेक्शन बी खंड ब Answer any two questions from the following. Answer of each part should not be of 500 words. निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए, प्रत्येक भाग का उत्तर 500 शब्दों से अधिक का नहीं होना चाहिए। Six A discuss characteristics of good text books. अच्छी पाठ्यपुस्तकों की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। B explain the relationship between aims of education and curriculum. शिक्षा के उद्देश्यों एवं पाठ्यचर्या के बीच संबंध की व्याख्या कीजिए। Question number seven A, what is the role of education in promoting national integration, explain with the help of suitable examples. राष्ट्रीय एकता के उन्नयन में शिक्षा की क्या भूमिका होती है, उचित उदाहरणों के द्वारा व्याख्या कीजिए। बी है discuss the aims of education, education, methods of teaching and merits of Vedanta philosophy of education. Vedanta शिक्षा दर्शन के शैक्षिक उद्देश्य, शिक्षण विधियों तथा गुणों का विवेचना कीजिए। एट ए है explain the merits and demerits of idealistic education. आदर्शवादी शिक्षा के गुण एवं दोषों की व्याख्या कीजिए। बी है explain the role of education in developing democratic citizenship. लोकतांत्रिक नागरिकता के विकास में शिक्षा की भूमिका की व्याख्या कीजिए। Nine A with the help of suitable examples explain the relationship between education and philosophy. समुचित उदाहरणों की सहायता से शिक्षा और दर्शन के बीच संबंध की व्याख्या कीजिए। बी है what is socialization, explain the role of education in socialization of children. समाजीकरण क्या है, बच्चों के समाजीकरण में शिक्षा की भूमिका की व्याख्या कीजिए। Now BEd previous examination 2017, 2017 knowledge and curriculum pattern वही है। पहला प्रश्न जो है वो अनिवार्य है, टिप्पणी लिखना है 200 शब्दों में। ए है interdependence of education and philosophy, शिक्षा एवं दर्शन की अन्योन्याश्रितता। बी है concept of negative education of Rousseau, Rousseau की नकारात्मक शिक्षा की अवधारणा। सी है role of education in promoting secularism, पंथ निरपेक्षता के उन्नयन में शिक्षा की भूमिका। एंड डी है टाइप्स ऑफ करिकुलम या पाठ्यचर्या के प्रकार। सेक्शन ए खंड अ, पहला प्रश्न question number two, define idealistic education, discuss the aims of curriculum, teaching methods and discipline in idealistic education. आदर्शवादी शिक्षा को परिभाषित कीजिए, आदर्शवादी शिक्षा में उद्देश्यों, पाठ्यचर्या, शिक्षण विधियों तथा अनुशासन की विवेचना कीजिए। Question number three, what do you know by socialization, explain the role of education in socialization of children. समाजीकरण से आप क्या समझते हैं, बच्चों के समाजीकरण में शिक्षा की भूमिका की व्याख्या कीजिए। Question number four, what do you understand by curriculum, discuss the principles of curriculum construction. पाठ्यचर्या से आप क्या समझते हैं, पाठ्यचर्या निर्माण के सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। Question number five, what is the concept of emotional integration, discuss the role of education in promoting emotional integration. भावात्मक एकता की अवधारणा क्या है, भावात्मक एकता के उन्नयन में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए। Section B question number six A, comment on Buddhist education, बौद्ध शिक्षा पर टिप्पणी लिखिए। B discuss the characteristics of naturalistic education, प्रकृतिवादी शिक्षा की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। Six A comment on Buddhist education, बौद्ध शिक्षा पर टिप्पणी लिखिए। B discuss the characteristics of naturalistic education, प्रकृतिवादी शिक्षा की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। Seven explain the concept of sociology of sociology of education and discuss its needs need of study in teacher education. शिक्षा का समाजशास्त्र की अवधारणा की व्याख्या कीजिए तथा अध्यापक शिक्षा के अंतर्गत इसके अध्ययन की आवश्यकता की विवेचना कीजिए। बी है discuss the impact of democracy and industrialization on education in India.
भारत में शिक्षा पर लोकतंत्र तथा औद्योगिकरण के प्रभाव का विवेचना कीजिए, विवेचन का विवेचन कीजिए। एट ए है what is curriculum, discuss role of teacher in curriculum construction. पाठ्यचर्या क्या है, पाठ्यचर्या निर्माण में अध्यापक की भूमिका की विवेचना कीजिए। बी है discuss the characteristics of a good text book, अच्छी एक अच्छी पाठ्यपुस्तक की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। Nine A describe social and individual aims of education, शिक्षा के सामाजिक एवं वैयक्तिक उद्देश्यों की विवेचना कीजिए। B discuss role of education as a tool of modernisation, आधुनिकीकरण के उपकरण के रूप में शिक्षा की भूमिका का विवेचन कीजिए। नाउ 2018, 2018 B B Ed previous examination 2018 paper one knowledge and curriculum, pattern वही है, पांच प्रश्न दिए रहेंगे। पहला प्रश्न अनिवार्य है। क्वेश्चन नंबर वन में जो टिप्पणी लिखना है, ए है एम्स ऑफ वैदिक एजुकेशन, वैदिक शिक्षा के उद्देश्य। बी है characteristics of good text books, अच्छी पाठ्य पुस्तकों की विशेषताएं। सी है कंसेप्ट ऑफ सोशल चेंज, सामाजिक परिवर्तन की अवधारणा। डी है मीनिंग ऑफ इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, अंतर्राष्ट्रीय अवबोध का तात्पर्य। Section A question number two, what do you mean by pragmatism, discuss its impact on modern education system. प्रयोजनवाद से आपका क्या तात्पर्य है, आधुनिक शिक्षा प्रणाली पर इसके प्रभाव की विवेचना कीजिए। Question number three, describe the concept of sociology of education and discuss the importance of its study in teacher education. Question number four, शिक्षा का समाजशास्त्र की अवधारणा का वर्णन कीजिए तथा अध्यापक शिक्षा के अंतर्गत इसके अध्ययन की महत्व की विवेचना कीजिए। ये है क्वेश्चन नंबर थ्री का, describe the concept of sociology of education and discuss the importance of its study in teacher education. शिक्षा का समाजशास्त्र की अवधारणा का वर्णन कीजिए तथा अध्यापक शिक्षा के अंतर्गत इसके अध्ययन के महत्व की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, write an essay on the impact of modernisation and industrialisation on education. शिक्षा पर आधुनिकीकरण एवं औद्योगिकरण के प्रभाव पर एक निबंध लिखिए। Question number five, explain the Buddhist philosophy of education with reference to the aims, curriculum and teacher taught relations. बौद्ध शिक्षा दर्शन की उसके उद्देश्यों, पाठ्यचर्या तथा शिक्षक शिक्षार्थी संबंध के परिप्रेक्ष्य में व्याख्या व्याख्या कीजिए। Section B question number six A, explain the role of education in the socialisation of the children. बच्चों के सामाजिकरण में शिक्षा की भूमिका की व्याख्या कीजिए। बी है describe the merits and demerits of education with reference to idealism. आदर्शवादी शिक्षा के गुण एवं दोषों का वर्णन कीजिए। Seven A describe the relationship between the aims of education and curriculum. शिक्षा के उद्देश्यों एवं पाठ्यचर्या के बीच संबंधों का वर्णन कीजिए। बी है what is the role of education in promoting national integration, illustrate with the appropriate examples. राष्ट्रीय एकीकरण में शिक्षा की क्या भूमिका होती है, उचित उदाहरणों के साथ व्याख्या कीजिए। Eight A discuss the characteristics of Islamic education. Islamic शिक्षा की विशिष्टताओं का विवेचन कीजिए। Eight B what is the importance of the teacher in curriculum construction. पाठ्यचर्या निर्माण में अध्यापक का क्या महत्व है। Nine A describe the concept and need of philosophy of education. शिक्षा दर्शन की अवधारणा एवं आवश्यकता का वर्णन कीजिए। बी है explain the role of teacher in naturalistic education. प्रकृतिवादी शिक्षा में अध्यापक की भूमिका की व्याख्या कीजिए। चलिए अब हम बात करते हैं 2019 का जो पेपर आया था Knowledge and Curriculum का। इसमें जो पहला प्रश्न है जिसमें 250 शब्दों में आपको टिप्पणी लिखनी है। कुल चार प्रश्न दिए गए हैं, प्रत्येक भाग का उत्तर 250 शब्दों में लिखिए। A relationship between philosophy and education, शिक्षा एवं दर्शन के मध्य संबंध। बी है views on John Dewey of curriculum, पाठ्यक्रिया के पाठचर्या या पाठ्यक्रम के संदर्भ में जॉन डेवी का विचार। सी है सोशल एम्स ऑफ एजुकेशन या शिक्षा के सामाजिक उद्देश्य। डी है role of education in promoting national integration, राष्ट्रीय एकीकरण में शिक्षा की भूमिका। Section A question number two, discuss idealism with special reference to aims, curriculum and teaching methods, उद्देश्यों, पाठ्यक्रम और शिक्षण विधियों के संदर्भ में आदर्शवाद की विवेचना कीजिए। थ्री है what do you understand by social change, how does education affect social change, explain. सामाजिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, शिक्षा सामाजिक परिवर्तन को कैसे प्रभावित करती है, स्पष्ट कीजिए। Question number four, what type of religious education would you recommend for democratic country like India. Bharat जैसे लोकतांत्रिक देशों के लिए, देश के लिए आप किस प्रकार के धार्मिक शिक्षा की संस्तुति करेंगे। Question number five, what do you understand by curriculum, describe the different types of curriculum. पाठ्यक्रम से आप क्या समझते हैं, पाठ्यक्रम के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। या यहाँ पे शब्द हो सकता है पाठचर्या से आप क्या समझते हैं, पाठचर्या के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। Section B six A, what is Rousseau's negative education, Rousseau की निषेधात्मक शिक्षा क्या है। B describe the meaning and scope of sociology of education, शिक्षा का समाजशास्त्र का अर्थ एवं विषय विस्तार का वर्णन कीजिए। Seven A, what is the role of education in promoting internationalism, explain. अंतर्राष्ट्रीयतावाद को बढ़ाने में शिक्षा की क्या भूमिका है, स्पष्ट कीजिए। बी है what do you understand by modernisation, bring out the relationship between modernisation and education. आधुनिकीकरण से आप क्या समझते हैं, आधुनिकीकरण एवं दर्शन के संबंध को दर्शाइए। एट है describe the scope of philosophy of education, शिक्षा दर्शन के विषय विस्तार का वर्णन कीजिए। बी है discuss the principles of curriculum construction, how far are these relevant in modern context, explain. पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांतों की विवेचना कीजिए, आधुनिक संदर्भ में कहाँ तक तो उपयोगी है, स्पष्ट कीजिए। Nine A discuss the aims of education and curriculum of Vedanta philosophy of education, Vedanta शिक्षा दर्शन के शैक्षिक उद्देश्य एवं पाठ्यक्रम का विवेचना विवेचन कीजिए। B what is socialisation, explain the role of education in socialisation of children, समाजीकरण क्या है, बच्चों के समाजीकरण में शिक्षा की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। Now BEd previous examination 2019 20 2020 21, knowledge and curriculum. Question number one A, role of teacher in naturalistic education, प्रकृतिवादी शिक्षा में अध्यापक की भूमिका। B characteristic of a good text book या टेक्स्ट, अच्छी पाठ्यपुस्तक की विशेषताएं। सी है education as a tool of modernisation, आधुनिकीकरण के उपकरण के रूप में शिक्षा। डी है relationship between philosophy and education, दर्शन एवं शिक्षा के मध्य संबंध। Section A question number two, discuss the aims, curriculum, methods and teacher taught relations according to idealistic philosophy. आदर्शवादी दर्शन के अनुसार शिक्षा के उद्देश्यों, पाठचर्या, शिक्षण विधियों तथा अध्यापक छात्र संबंध का वर्णन कीजिए। Three question number three, what do you understand by the term sociology of education, discuss the nature and scope of sociology of education. शिक्षा का समाजशास्त्र शब्द से आप क्या समझते हैं? शिक्षा का समाजशास्त्र की प्रकृति एवं विषय विस्तार की विवेचना कीजिए। Question number 4, what is the concept of emotional integration? What is the role of education in promoting emotional integration? Explain with examples. भावात्मक एकता की अवधारणा क्या है? भावात्मक एकता के उन्नयन में शिक्षा की भूमिका क्या, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। Question number 5, discuss the meaning and aims of curriculum. Describe the role of teacher in curriculum construction. पाठ्यचर्या की अवधारणा एवं उद्देश्य की विवेचना कीजिए। पाठ्यचर्या निर्माण में अध्यापक की भूमिका का वर्णन कीजिए। Now section B, question number six A, discuss the basic features of naturalism. प्रकृतिवाद की मूलभूत विशेषताओं की विवेचना कीजिए। Six B, what do you mean by negative education? Explain. निषेधात्मक शिक्षा से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। Question number seven A, what do you understand by social change? What roles does education play in social change? Describe. सामाजिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं? सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा की भूमिका क्या है, वर्णन कीजिए। बी है discuss the aims and curriculum according to Islamic tradition. इस्लामिक परंपरा के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य एवं पाठ्यचर्या की विवेचना कीजिए। Question number eight A, describe the curriculum of Buddhist education system. बौद्ध शिक्षा व्यवस्था की पाठ्यचर्या का वर्णन कीजिए। बी है discuss the role of education in fostering international understanding. अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव के विकास में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए। Nine A, describe the social and individual aims of education. शिक्षा के सामाजिक एवं वैयक्तिक उद्देश्यों की विवेचना कीजिए। Nine B, what do you understand by industrialisation? Discuss the impact of industrialisation on education in Indian context. औद्योगिकरण से आप क्या समझते हैं? भारतीय संदर्भ में शिक्षा पर औद्योगिकरण के प्रभाव की विवेचना कीजिए। अब हम बात करते हैं जब से आपका सीबीसीएस सिस्टम शुरू हुआ है 2021-22, B.Ed first semester examination semester system शुरू हुआ है 2021-22 में, B.Ed first semester examination. अब देखिए जो सेमेस्टर सिस्टम था उसमें दो पार्ट में क्वेश्चंस आते थे। एक पार्ट होता था डिस्क्रिप्टिव या व्याख्यात्मक और दूसरा पार्ट होता था ऑब्जेक्टिव या बहुविकल्पी। सेक्शन डिस्क्रिप्टिव होता था और सेक्शन बी बी जो होता था ऑब्जेक्टिव या बहुविकल्पी होता था। सत्र 2021-22 से ये सेमेस्टर सिस्टम स्टार्ट हुआ है। Knowledge and curriculum EDUBED 102 एक कोर्स है, कोर्स का कोड है वन EDUBED 102 और कोर्स का नाम है Knowledge and Curriculum. देखिए जो व्याख्यात्मक होता था, डिस्क्रिप्टिव होता था सेक्शन ए, वह एक घंटे का होता था, कुल वो 15 नंबर का होता था, मैक्सिमम मार्क्स 15 होते थे। इसमें कुल 6 प्रश्न दिए जाते थे, total number of question are 6, answer 3 question in all, all question करे इक्वल मार्क्स, अर्थात कुल 6 प्रश्न दिए गए हैं। किन्हीं 3 प्रश्नों का उत्तर लिखना था विद्यार्थियों को, सभी प्रश्नों के अंक क्या होते थे वो समान हुआ करते थे। अब ये 6 प्रश्न कौन कौन से आए थे उसको हम लोग देख लेते हैं। पहला प्रश्न, describe the meaning and nature of education, शिक्षा के अर्थ और प्रकृति का वर्णन कीजिए।
क्वेश्चन नंबर टू है all questions all questions of education are ultimately related to philosophy, discuss. शिक्षा संबंधी समस्त प्रश्न अंततः दर्शन से संबंधित है, विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है discuss the main contribution of naturalism in education, शिक्षा में प्रकृतिवाद के मुख्य योगदान की विवेचना कीजिए। Question number four describe the aims of education according to pragmatism, प्रयोजनवाद के अनुसार शिक्षा के उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। Question number five describe the characteristics of Buddhist philosophy, बौद्ध शिक्षा दर्शन की विशेषताओं का वर्णन करिए। और क्वेश्चन नंबर सिक्स है explain the concept of school of Vedanta philosophy या वेदांत दर्शन के विद्यालय की संकल्पना को स्पष्ट कीजिए। तो ये छह प्रश्न आपके आए थे। आगे बात करते हैं सत्र 2022-23 में, वहां पर भी यही सिस्टम था। कोर्स का कोड है EDUBED one zero T one zero two, EDUBED 102, knowledge and curriculum course का नाम है। वहां पर भी पैटर्न यही था, व्याख्यात्मक और बहुविकल्पी, डिस्क्रिप्टिव और ऑब्जेक्टिव। एक घंटे में किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लिखने होते थे, सही प्रश्नों के अंक समान होते थे, कुल छह प्रश्न दिए गए होते थे। जो पहला प्रश्न है वो है describe the concept and need of philosophy of education, शिक्षा दर्शन की अवधारणा एवं आवश्यकता का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर टू है discuss the merits and demerits of education with reference to idealism, आदर्शवाद के संदर्भ में शिक्षा के गुण एवं दोषों की विवेचना कीजिए। Question number three discuss the main features of pragmatism, प्रयोजनवाद की मुख्य विशेषताओं की विवेचना कीजिए। Question number four discuss describe the aims of education in Vedanta philosophy, Vedanta दर्शन में शिक्षा के उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। Question number five discuss the Buddhist philosophy of education, बौद्ध शिक्षा दर्शन की विवेचना कीजिए। और question number six discuss the characteristics of Islamic education या इस्लामिक शिक्षा की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। इस तरह से डियर स्टूडेंट्स हम सभी लोगों ने जो आपका कोर्स है EDUBED 102 knowledge and curriculum ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, इससे संबंधित जो प्रश्न सत्र 2004 से लेकर के 2023 तक पूछे गए तो उसको हम लोगों ने देखा, उस पर चर्चा की। अब जो है फिर से पुराना पैटर्न आ गया है, डिस्क्रिप्टिव आपका तीन घंटे का पेपर होगा, इसलिए आपका जो करंट सिलेबस है उस करंट सिलेबस के अकॉर्डिंग आप देखिए कि कौन कौन से प्रश्न उस सिलेबस से बने हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये जो आपकी 2004 से लेकर 2023 तक के जो क्वेश्चंस को हम लोगों ने देखा, UNSOLVED क्वेश्चंस को, इससे आपके परीक्षा की तैयारी में आपकी बहुत अधिक सहायता होगी। तो dear students please like share and comment on the video. आप इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने फ्रेंड सर्किल में मित्रों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही साथ आप इस वीडियो पर कमेंट्स भी कर सकते हैं। कमेंट्स द्वारा यदि आपका कोई सुझाव है या कोई प्रश्न या कोई समस्या है तो आप हम तक पहुँचाइए, हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करेंगे। आपका जो भी समस्या होगा समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे, साथ साथ जो भी आपके बहुमूल्य सुझाव होंगे उन सुझावों पर अनुपालन भी करने का प्रयास करेंगे। So please like share and comment on the video, also subscribe the channel. और साथ ही साथ अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप प्ले लिस्ट में जाकर के अपने कोर्स से रिलेटेड वीडियोज को आसानी से सर्च कर पाएँ, आसानी से ढूंढ पाएँ। और जहां पर सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में घंटी का आकार बेल का आइकन बना हुआ है, उस आइकन को प्रेस कीजिए। उसको दबाने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं, उसमें से आप ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। इससे यह होगा कि आपके कोर्स से रिलेटेड जितने भी नए वीडियोज आएंगे उसकी नोटिफिकेशन, उसकी सूचना आपको समय से मिल जाएगी और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो dear students please like share and comment on the video, also subscribe the channel and press the bell icon all. आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।